गुट मॉर्णिंग स्टूडेंट्स आज हम पाठ एक संस्कृत वर्ण माला पढ़ेंगे ठेक है संस्कृत एक प्राचीन भाषा है हमारी प्राचीन भाषा सबसे प्रानी भाषा कुन सी है यह भारत की अनेक भाशाओं की जननी है जो संस्कृत भाश्चा है यो जुसकी लिपी देव नागरि है जो संस्कृत की जो लिपी है क्या है देव नागरि आकका फिलिंदा बॉंक को कौन सी है इसकी लिपी कौन सी है कि यहां प्रतेग ध्वनी के लिए एक विशेश लिपी का कि संकेत दिया गया है संस्कित भाष्जा में बसस प्रकार क에 होते हैं संस्कित कितने प्रकार के होते हैं क्या तीन कौन से स्वर स्वर को अधन और आयोग वहाओ व्यंजन और आयोग वहाओ किन स्वारों की संख्या कितनी होती है यारा थेस्ट में है स्वारों की संख्या कितनी होती है तेर हैं तेर हैं आ ए ई ऊ री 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 ए आई ओ आउ कौन कौन से स्वार होते हैं आ आ आ आ आ आ जा ए री री डा ओ और ओ ओ ओ ओ ओ ओ तो ठीक है व्यंजन व्यंजन जो होते हैं उनकी संख्या कितनी होती है 33 कौन-कौन से व्यंजन होते हैं यह क्या क्यलाते हैं यह लवा क्यलाते हैं आपके अंतरस्थ जो उपर वाले जो यह 25 जो थे व्यंजन यह क्यलाते हैं कौन से व्यंजन है आपके अंतरस्थ जो ऑसाह क्यलाते हैं ऊष्मूवियंजन फिक्राइस गन्तरस्थ व्यंजन कौन से होते हैं यह रह लव और उश्मु व्यंजन को से होते हैं अब इन सब में हलंद क्यों लगा रखा है क्योंकि इसमें अभी स्वरों को जोड़ नहीं रखता है हां वेरी गोड आयोगवा आयोगवा क्या होते हैं यह ना स्वर है और ना व्यंजन है यह ना स्वर है और ना व्यंजन है बिना स्वर के इनका उचारण संभव नहीं होता इनकी संख्या दो होती है अनुस्वार और विसर्ग हम जैसे किसी शब्द पर अदुस्वार बिंदी लगाती है जैसे अपने लिखा पांग पांदर बंदर पंग अनुस्वार क्या बोलते है उसको अनुस्वार और विसर्ग विसर्ग पीछे लगाते हैं जैसे प्रात है लिखा आपने पुन्हे लिखा और हम कैसे लिखते हैं संस्क्रित में अब यह जब पीछे बिंदी लगाते हैं दो उसको हम बोलते हैं विसर्ग विसर्ग पढ़ा है ना आप आयोग वहां के उचारण में पहले स्वर्गा उचारण होता है जबकि व्यञ्जन के उचारण में व्यञ्जन के बाद स्वर्गा उचारण होता है भी कहते हैं व्यांजन का दूसरा नाम क्या है? व्यांजन का दूसरा नाम क्या है? हल हल व्यांजन को हम हल भी कहते हैं व्यांजन को हल भी कहते हैं व्यांजनों के नीचे हल हल मतलब क्या होता है जो हलन्त होता है अपन हलन्त बोलते है उसका चिन लगा होता है व्यांजन वण माला में स्वर रहित हो तो व्यांजन वणनों के नीचे तिर्ची लकीर जो लगी रहती है वह बताती है कि यह स्वर रहीत है मतलब उसमें स्वर जूड़ा हुआ नहीं है ठीक है जैसे अपने लिखा जैसे हमने लिखा कर में किसके आ की आवाज आ रही है इसके मतलब इसमें यह स्वर जुड़ा हुआ है और हमने हलंत लगा दिया तो यह स्वर रहित हो गया इसमें से हमने स्वर को अलग कर लिया ठीक है जैसे का का में किसके आवाज आ रही है आ की तो आ है स्वर जुड़ा हुआ है ठीक है अब अपने जितने भी हमने स्वर पढ़े हैं उनकी मात्रह है देखो अ जैसे हमने का में आ की अवाज आ रही है तो कुन सी मात्रह हो गई अ की का क में आ की अवाज हो रही है तो कुन सी मात्रह आ गई है? कि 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 मात्रा ही जैसे पा में हमने इ जोड़ा तो क्या बन गया शाब्द पिता पा में बड़ी एकी मात्रा जोड़ेंगे तो क्या बन गया मीनह खीरा खीर ठीक है चोटा उ चोटे का में उ की मात्रा जोड़ेंगे तो कुत्र रुस्त्र और क्या बनता है बोलो कुकुरह कुकुरह वेरी गोड बड़े उकी बड़े उकी मात्रह कैसे लगेगी इधर से जो लगाते हैं चुट अब री की मात्रह से हमने क्या लगाया म्रिगह और क्रिपा जैसे हम लिखते हैं क्रिपा रक्षा कैसे होगा बेटा अब रिक्षा हो गया अब है री री में यह बड़ा री के लाता है इसमें डबल मात्रह लगती है जैसे त्रह में हमने री जोड़ा तो पित्रीन बन गया क्या बन गया पित्रीन यह ता में हमने आपे डबल मात्रह लगा दी और ना पहलन पित्रीन एकी मात्रह जब एक मात्रह होती है तो बोलते हैं एकी मात्रह मेघ्व और क्या बनेगा बोलो एसे और क्या बनेगा एडी एडी तो मात्रह हो गई मात्रह लगाने एकी एनक में तो आई की मात्रह होती है एकी मात्रह किसमें लगेगी एक कहा बैट ए तो स्वर है मात्रह वाले शब्द बोलने आपको केला केला वो तो हिंदी में हो गया और संस्कृत में अपने पड़ा था सेवम है ना एकी मात्रह लग रही ना सापे अब आई आई के लिए दो मात्रह लगाते हैं जैसे देत्य क्या बन गया देत्य और क्या बनेगा राम आई पड़ा था पने राम में आई की मात्रह पीछे राम आई अब ओ पामें ओ की मात्रह लगाई तो क्या बन गया पोटह जैसे कपोटह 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 कबूतर के लिए बोलते हैं ना कपोटह आउ आउ की मात्रह में क्या हो गया जैसे पा में आउ की मात्रह लगाई पोट्रह और क्या बनेगा राम वेरी गूड अउ की मात्रह से और तो क्या दर्जी को बोलते हैं सोची कह अब है आपके संयूक्त व्यंजन संयूक्त व्यंजन कौन से होते हैं जब दो व्यंजन वर्ण परस पर जूड जाते हैं तब वें संयूक्त वर्ण कहला थे जब दो व्यंजन होते हैं आपस में जूड़ते हैं तो क्या कहलाते हैं वो संयुक्त जैसे का और ना मिलके क्या बन गया यह वाला शुर ठीक है जो और ना मिलके क्या बन गया ग्या तो रा मिलके बन गया त्रह शा और रा मिलके बन गया श्रह ठीक है कर श्रह जैसे यह वाला श्रह किसमें आता है कक्षा, पक्षी, पक्षी, है न, ज़ उन्न से बना ग्य, तो ग्या से क्या सब्द बनेंगे, ज्यान, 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 विज्यान, विज्यान, वेरी गूट, नेक्स्ट अल ताओ, रह से बनेगा, पत्र, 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 पुत्री शरो से बना श्रो से क्या बनता है अब है अन्य वर्णों का परस पर मिलना जिनमें समगर रूप का परिवर्टन नहीं होता है दोनों की पहचान बनी रहती है कुश चब्द होते हैं कं अन放心 कर नहीं करेंगे तो तो निया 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 दा में वा करेंगे तो दुआ का हम ऐसे भी लिखते हैं और अशे भी ता में ठा करेंगे तो तो अब अब अन्य व्यांजन वर्णों का व्यांजन जैसे र के बाद आ आता है है ना से जूड़ना जिसमें र के रूप में परिवर्टन होता है और टर डर डर का रह से सयोग होने पर रह का रूप रह हो जाता है मतलब उसमें ऐसी मात्रा आ जाती है जब किसी व्यांजन के बाद र आता है जैसे क के बाद र आया तो उसमें क्या बन गया यह वाला र पा के बाद र आया तो क्या बन गया यह वाला प्र प्रात हो और क्या बनेगा प्रतिक्षा यह जैसे क्र से बन गया क्रम क्र से बन गया क्रम सर के बाद रहाता है तो इस्त्र इस्त्री बन जाता है शब्द क्रोध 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 क् रह आता है तो उसमें कि नीचे लग जाता है जिसे टर के बाद रहाया तो यह ठ्र बन गया दा के बाद रहाया तो ड्र बन गया रखन द्र ड्रम हो गया, ट्रक हो गया, ठीक है ना, ठ के बाद हो गया तो ठ बन जाता है, यह वाले ड्र होता है तो उसके बाद होता है, तो यह क्या बन जाता है, ठीक है, अब जब किसी व्यंजन से पहले र आता है, देखो इसमें राप में हलन दे रखा है, बाद में म दे रखा है, त जो जब पहले रह आता है तो उसकी मात्रा उपर लग जाती है क्योंकि में से हमने सुर्ण अलग निकाल रखा है तो क्या हो गया आई और सब्रूंदर्म करूं जब मां की मात्रा है वो उसके उपर लग जाती है तो क्या बन गया शब्द धर्म जब हम बोलते हैं तो देखो रहा कि आवाज पहले आतीए वी सर्ग तो रहा की आवाज पहले आ रही है तो इसका मतलब हम पहले रह लगा रहे हैं अब इन में क्या थी कर के बाद रह की आवाज आ रही थी इसलिए हमने रह बाद में लगाया था है ना यह ना यह यह रह के बाद रह आ गया तो वर्ण और क्या हो गया कर्ण अब इसके अपन करेंगे कोश्चन आंसर संस्कृत भाषा की एक विशेष्टा लिखिए संस्कृत भाषा की क्या विशेष्टा है संस्कृत भाषा एक प्राचीन भाषा है संस्कृत भाषा कौन सी भाषा है प्राचीन भाषा है अपने को एक ही विशेष्टा लिखनी है दो लिखने होंगे तो आगे क्या लिखेंगे इसकी लखी देव नागरी है इसकी है ना है हम कुछ बहुंत सकते हैं बड़ा कुछ भी लिख सकते हैं सब्सक्राइब और सन्सटानों की पूर्टी कर्नि ए क, ख, ग, घ, न, आपकोंसी लाइन आएगी? आ, ज, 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 न, ट, ठ, ठ, ज, ढ, ध, ध, न, फिर, त, ठ, द, ध, ध, न, व, भ, भ, म, म को यारा लवा शचासा हा क्या हा क्या बीटरोड बीटरोड शचा चादरोड़ड शचादरोड में समाज कर रहा है यह तो ब्यांज नों को सवरों से जोड़ कर लिखना है मनें री लगाएंगे तो म्री बन गया में आ करेंगे तो वर्य करेंगे तो दो जोटा उए पामात्रस ऐसे लगाएंगे ना जाएंगे नु अपर भाईगे तो नु नु ड़के मात्रा इसे लगती है का में अ लगाएंगे तो अपर फ्रें काउ अब वा में य जोड़ा तो व्या जा में न जोड़ेंगे तो र्ला घ्या वरा देखर बाके बाद में आरहे है तो हम क्या लगाएंगे यह वाला वरा ठीक है ठीक है हम दामे या परेंगे तो या या शोरी बेटा एक मिनट गो करेंगे तो पहले जाता है तो मात्रा उसके अपर चली जाती है का में शा करेंगे तो शा में रा करेंगे तो डामे ना करेंगे तो दामे या जोड़ा तो द्रया अपरा कैसे बना आपका प्रा केसे बना प्रा के बाद रो प्रा कैसे बना?" स्त्रा कैसे बना तो प्लस दो ये श्रा कैसे बना है कैसे बना है कैसे बना हां के बाद री ड्वा कैसे बना ड्वा के बाद व ठीक है कि अब नेक्स्ट कोश्चन है संस्कृत में कितने स्वर्त अधा कितने वर्ण है कितने व्यंजन वर्ण है व्यंजन होते हैं संस्कृत में तेरा स्वर्त अधार तेरह स्वर्त अधार से नियन वर्ण होते हैं नीचे दिये गए शब्दों को देखिए तथा उनके सामने आयोग वह का नाम लिखना है अपने पड़े थे कितने आयोग वह होती है दो अनुस्वार है कि विसर्ग है अनुस्वार कंस में क्या है अनुस्वार जब बिंदी उपर होती है तो वह होता है अनुस्वार दंड में क्या है अनुस्वार अनुस्वार धर्म में क्या है विसर्ग पीछे दो बिंदी लगी विया तो उसको हम क्या बोलते हैं विसर्ग अब नेक्स्ट कोश्चन है आपका स्वरों को चुनकर उन्हें वर्ड माला के अनुसार लिखना है हर लाइन में से आपको पहले स्वर अलग करने है फिर उनको वर्ड माला के अनुसार की कैसे कौन सा पहले आएगा कौन से बाद में आएगा फर्स लाइन में पहले बताए स्वर कौन कौन से है पुल, रि, उ, ए, ठीक है, है ना, सैकिंड इसमें कौन से हैं आपके, आई, ए, और ए, और लिरी, लिरी भी है लिटा, को मैं लिए लिए, आउ, रि, आ, सैकिंड लिए, और इरे, भी है लिए, और इसे घ्रिशी हो गया, कितने होगा टोटल, एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा ठीक है अब सबसे पहले क्या आएगा अब इनको अपने को लिखना है करम से औ यी उवा दा ग्यार प्रे ईयार प्र।्र।्विली ए बारा प्रे आउए आई दो वो नो दो म्रा ग्यार प्रीक है debaी आई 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 ग्यार प्रेरा आउ ठीक है? आगा बेटा चप्टर समझ में आपको? अपना ये फर्स चप्टर कम्प्लीट हो गया है उसको आप आज जाद करेंगे ठीक है बेटा? ओके बेटा बाई बेटा ओके मैम बाई मैम बाई